नगरिये निकाय चुनाओं से पहले शिवराज सरकार ने सामाने वर्ग को साधने की योजना बना ली है लिहाज़ा अब प्रदेश की शिवराज सरकार कई आयोगों की तरह सवन आयोग का भी गठन करने जा रही है जिसको लेकर प्रदेश के मुख्याज शिवराज सिंग चौहान ने जानकारी दी इसके साथी सीम शिवराज सिंग चौहान ने दिल्ली में किसानों को लेकर कहा कि उनका अपना भरुसा और विश्वास है कि हमारा देश कभी भी हिंसा बरदाश्त नहीं करेगा कि भारती जंता पार्टी की सरकार समाज के हर वर्गी की सरकार हमारे अंसूचित जाती और जंजाती के भाई और बहनों के लिए आयोग बना हुआ है पिछला वर्ग आयोग बना हुआ है उसको भी समगादाने का आयोग का दर्जा हमने दिया है लेकिन सामान वर्ग के भी गरीब भाई और बहन बेटे बेटियां उनकी समस्याओं का समाधान करना यह सरकार का कर्तव्य है और इसलिए हमने तेह किया कि सामान वर्ग के जो हमारे आर्थिकूर से कम्जोर परिवार है दस परसेंट आरक्षन उनको मिल रहा है लेकिन और भी कई कदम उठाने की जरुवत है और इसके लिए हमने आयोग कठिद करने का फैसला किया है देश देख रहा है और मेरा अपना भरोसा और विश्पास है हमारा देश कभी भी हिंसा परदास्त नहीं करता और प्राणों से प्यारा दिरंगा है हमें उसका प्मान को कोई भी सहेंग नहीं है